इंपॉर्टेंट रूल्स, पांच इंपॉर्टेंट स्तंभ हैं जिनको आप अगर फॉलो कर लें तो भैया आपको आपका गोल अचीव करने से कोई नहीं रोक सकता। हेलो प्यारे बच्चों, तो आज फिर एक बार आप लोगों से मुलाकात है एक नए video के साथ। आज हम इस video में ये सीखने जाएंगे कि किसी भी एग्जाम के लिए किस तरीके से प्रिपरेशन की जाती है। यानी कभी भी हम कोई प्रिपरेशन करते हैं, चाहे वो IITjee का एग्जाम हो, चाहे वो नीट का एग्जाम हो, चाहे वो आगे फ्यूचर में कोई भी एग्जाम हो, तो उसके लिए हमें किस तरीके से माइंडसेट रखना चाहिए, किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन रखनी चाहिए, ताकि हम इस बात की श्योरिटी रख सकें कि हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, कि हम अपने लक्ष्य के एक कदम आगे अचीव कर रहे हैं, एक कदम बढ़ रहे हैं आगे की तरफ। तो आज हम उसी टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। या ये video ऐसा कहूं तो उन बच्चों के लिए भी है जो कोटा आने की सोच रहे हैं, जो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, उनके लिए भी ये video बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस video में हम इन्हीं चीजों के बारे में बात करेंगे कि भैया किस तरीके से अपनी पढ़ाई करनी चाहिए, ये किस तरीके से किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन रखना चाहिए, आपकी strategy क्या होनी चाहिए जो कि आपकी हेल्प करेगी to achieve your goals, to achieve your dreams. तो उसी के बारे में आइए आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। देखिए, किसी भी एग्जाम को क्रैक करने की या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए I think there is are five rules, पांच स्तंभ कह सकते हैं या पांच रूल्स कह सकते हैं या हैंड रूल कह सकते हैं कि जो आपकी हेल्प करेगा in achieving your dreams, in achieving your goals. तो आइए बात करते हैं एक एक करके। जैसे फर्स्ट रूल या फर्स्ट स्तंभ की बात करूं तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और वो है आपका क्लासरूम एक्सपीरियंस। मतलब हम अपने क्लासरूम में, हम अपने सराउंडिंग में, जहां हम बैठे हैं क्लासरूम में, हम अपना सराउंडिंग, हम अपना एनवायरनमेंट, क्लासरूम का एनवायरनमेंट इतना अच्छा रखें या इतना मेंटेन रखें, अपने आप को इतना कंसंट्रेटेड रखें कि हमें आसपास के सराउंडिंग से मतलब ही ना हो। मतलब कि आपका पूरा फोकस, आपका पूरा ध्यान सिर्फ आपके टीचर पर और बोर्ड पर होना चाहिए। आप क्लास में इतना फोकस होकर पढ़ें कि कहीं पर अगर पंखा भी गिर जाए, मैं तो कहूं इवन बम भी फट जाए, तो भी आपका ध्यान सिर्फ टीचर और बोर्ड पर होना चाहिए। आपका ध्यान क्लास में घट रही दूसरी घटनाओं पर कहीं नहीं होना चाहिए। क्लास में कुछ भी हो आपको उससे मतलब नहीं है। आप अपना पूरा फोकस टीचर पर रखेंगे, टीचर की बातों पर रखेंगे और बोर्ड पर रखेंगे। क्योंकि होता क्या है कि हमारा ध्यान जैसे ही इवन पांच सेकंड के लिए भटकता है तो टीचर उतनी देर में, फैकल्टी उतनी देर में कुछ ऐसी अच्छी बात बता के निकल जाता है कि वो हमें समझ में नहीं आती। समझ में कैसे आएगी, हमने सुनी भी नहीं। और इवन हम टीचर से ऐसा डिस्कनेक्टेड हो जाते हैं कि हम आगे की बातों से उसे कनेक्ट नहीं कर पाते। देखिए, क्लासरूम एक ऐसी जगह है जहां पर आप सबसे बेस्ट चीज समझकर जा सकते हैं। दुनिया में सबसे अच्छी पढ़ाई कहीं हो सकती है और तो वो है सिर्फ और सिर्फ क्लासरूम।
आप क्लासरूम में जितना अटेंटिव होकर सुनेंगे टीचर की बातें, उतना अच्छे से आपको समझ में आएंगी। मतलब उतना अच्छे आप उसको क्लैरिफाई कर पाओगे, उतना अच्छा आप अपने उसको दिल में रख पाएंगे, दिमाग में बसा पाएंगे। आपको उतनी अच्छी वो दिमाग में चीजें रट जाएंगी कि आपको दोबारा आपको दोबारा से बहुत ज्यादा एफर्ट नहीं देना पड़ेगा। तो सबसे पहला जो रूल है वो आपके लिए वो है कि क्लासरूम कहीं भी हो तो आप उसमें प्रॉपर अटेंटिव रहे, आप कहीं भी डिस्कनेक्ट ना हो, आपका पूरा फोकस टीचर पर रहे, ना आपका ध्यान कहीं दोस्तों पर जाए, ना आपका ध्यान कहीं और रहे। आपका पूरा ध्यान, पूरा फोकस एग्जैक्ट टीचर के वर्डिंग्स पर होना चाहिए, बोर्ड पर होना चाहिए। तो अगर आपने ये रूल फॉलो कर लिया तो भैया ये जान लीजिए आपने लगभग 50 टू 60% तो कवर कर लिया। 50 टू 60% प्रिपरेशन आपकी हो गई अगर आप क्लास में अटेंटिव हैं तो। आपको टीचर की एक एक बात समझ में आनी चाहिए, इस तरीके का आपका कंसंट्रेशन हो। आपका टीचर एक वर्ड बोले तो आपका वो चीज दिमाग में छप जानी चाहिए। क्लासरूम एक्सपीरियंस सही है भैया। तो सबसे पहले क्लासरूम एक्सपीरियंस बेस्ट कीजिए। सेकंड जो रूल है, या सेकंड मैं स्तंभ कहूं तो सेकंड रूल ये है कि इवन आपको वो चीज क्लास में समझ में आ गई हो, इवन आप क्लास नोट्स बहुत अच्छे से, आपने क्लास बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया, आपने क्लास नोट्स बहुत अच्छे बनाए हैं, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन घर आकर एक बार प्लीज क्लास नोट्स दोबारा पढ़ें। क्लास नोट्स दोबारा पढ़ने चाहिए। इवन आपने क्लास में कितना भी अटेंटिव होके पढ़ा हो, कितना भी फोकस्ड होके पढ़ा हो, एक बार घर पर आकर उसकी सेल्फ एनालिसिस खुद कीजिए। सेल्फ एनालिसिस करने से क्या होता है कि हमें वही टॉपिक दो नए तरीकों से समझ में आता है, या दो उस टॉपिक की नई बातें हमारे दिमाग में आ जाती हैं, और वही दो नई बातें हमारा दिमाग डेवलप करने की एफिशिएंसी रखता है, वही हमारा दिमाग डेवलप करता है, ताकि जब एक नया क्वेश्चन आए तो हमारा दिमाग उन चीजों को सोच सके। तो अपने आप को क्लास नोट्स दोबारा पढ़ने के लिए मजबूर करें, अपने आप को भैया टाइम टेबल में डालें कि क्लास नोट्स पढ़ना ही पढ़ना है। सेकंड टाइम घर आकर अच्छे से एक बार खुद से रिवाइज करना है, ऐसा नहीं ऊपर ऊपर से पढ़ लिया बस, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है। एक बार खुद से सारी चीजें पढ़नी है, खुद से सारी चीजें सॉल्व करनी है जो क्लास में क्वेश्चन कराए गए हैं, एक बार खुद के हाथ के वापस अंदर गो थ्रू जाना है, वापस आपको सारी चीजें करनी करनी है। तो सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज है क्लास नोट्स री रिवीजन, घर आकर डेली ऑन डेली पर्पस। ये नहीं है कि चार दिन के बाद के क्लास नोट्स आज पढ़ रहे हैं, जो आज पढ़ाया गया है उसके क्लास नोट्स आज ही आप पढ़ें, ऐसा एटीट्यूड अपने अंदर लाएं। तो अगर आपने सेकंड पॉइंट अटेम्प्ट कर लिया तो आपका 70 टू 80% हो गया भैया, 50 टू 60 पहले होता, 10-20% और हो गया। तो यहीं पर आपके सिर्फ क्लास नोट्स पढ़ने और क्लास नोट्स रिवीजन से आपका 60-70% तक पहुंच जाएगा मामला। तीसरा और एक और इंपॉर्टेंट स्तंभ या एक और इंपॉर्टेंट रूल वो है शॉर्ट नोट्स।
शॉर्ट नोट्स क्या है भैया? शॉर्ट नोट्स एक ऐसी कहानी है कि भैया अगर आपको जो चीजें क्लास में समझ में आई, जैसे मैंने आपको बोला कि आपने घर आके जब क्लास नोट्स पढ़े दोबारा, तो आपने पढ़ते टाइम आपको कुछ समझ में आया ये बहुत अच्छी चीज है जो शायद याद रखनी पड़े, जो शायद क्या याद रखनी पड़ेगी, या कुछ ऐसे फॉर्मूले हैं जो हमें पता है इंपॉर्टेंट है, एप्लीकेशन वाले पार्ट है, वो हमें याद रखना पड़ेगा, या कुछ ऐसी बात जो आपके दिमाग में नहीं स्ट्राइक की है और आपको लगता है नहीं ये लिख लेनी चाहिए, तो वो बात आप कहीं हेडर पे या कॉपी के साइड में कहीं लिखें और उसे हाईलाइट कर लें, या तो उसे हाईलाइट कर लें या एक नई कॉपी बनाएं जिसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें लिखी, उसमें सारे एग्जाम्पल्स कॉपी के मत छाप लेना भैया, वरना वो दूसरी कॉपी बन जाएगी। तो उसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जो आपने पढ़े घर आकर, जब आप दोबारा पढ़ रहे हो, क्लास आपको एकदम रियलाइज आ चुकी है कि हाँ क्लास में हमने ये सीखा था, ये सीखा था, वो चीजें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए या वहीं पर लिखकर हाईलाइट कर लीजिए, दोनों में से जैसा मर्जी। तो शॉर्ट नोट्स का मतलब है नोट्स की हाईलाइटिंग करना कि भैया ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, ये हम याद रखेंगे, ये फॉर्मूले हैं जो हमें याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो ये तीन चीजें आप कर लीजिए, आपका बहुत भला हो जाएगा भैया। क्लास नोट्स क्लास में पूरा फोकस होके पढ़ें, क्लास नोट्स घर पे आने के बाद खुद से सेल्फ सॉल्व करें, और तीसरा उनकी हाईलाइटिंग इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। अब ये नहीं है पूरी कॉपी हाईलाइटेड पड़ी है, तो इंपॉर्टेंट चीजें हाईलाइटिंग करें ताकि आपकी क्लैरिटी बढ़ जाए कि हाँ भैया यही पॉइंट्स है जो बाद में जाके मुझे पढ़ने हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स है जो याद रखने हैं। चौथा पॉइंट जो कि I think second last important है, क्योंकि इसके लास्ट वाले पॉइंट तो सबसे इंपॉर्टेंट है ही, ये second last important, second important point ये है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है होमवर्क एप्लीकेशन। अपना होमवर्क डेली सॉल्व करें, ये अपने बॉडी में आदत डालें फ्रॉम डे वन, या जिस भी दिन से आप स्टार्ट करना चाहें डे वन, मैं तो कहूंगा डे वन से आदत डाल लें, चाहे वो आज ही क्यों ना हो, कि भैया होमवर्क रोज करना है, रोज का होमवर्क रोज अटेम्प्ट करें। आज का होमवर्क आज ही अटेम्प्ट होना चाहिए, आज का होमवर्क कल अटेम्प्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि आज के होमवर्क को जिस बेटर तरीके से मैं आज सॉल्व कर सकता हूं वो मैं कल नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि कल चार बातें मेरे दिमाग से स्किप हो चुकी होंगी। तो जो आज होमवर्क मिला है वो आज का आज सॉल्व करें, आज का आज ही उसे अटेम्प्ट करें, ताकि भैया हमारा क्लास जो हम सीख के आए हैं उसको अप्लाई करना भी तो आना चाहिए। सिर्फ सीखना इंपॉर्टेंट नहीं होता, अप्लाई करना भी इंपॉर्टेंट होता है। तो आप होमवर्क का एक भी क्वेश्चन स्किप नहीं करेंगे, ऐसा अपना एटीट्यूड बनाएं, क्योंकि अगर आपने एक दिन एक होमवर्क स्किप किया, एक क्वेश्चन स्किप किया, जैसे अगर मान लीजिए मैंने आपको 20 क्वेश्चन दिए और आपने सिर्फ 19 किए, सर एक क्वेश्चन है तो क्या फर्क पड़ता है, तो वो आपका एक स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा। और धीरे धीरे आप अगले दिन 18 क्वेश्चन करेंगे, सर दो ही तो छोड़े हैं, 18 तो कर लिए, तीन छोड़ेंगे, 17 तो कर लिए। तो इसी एटीट्यूड से धीरे धीरे एक टाइम ऐसा आएगा जब आप पूरा होमवर्क छोड़ना शुरू कर देंगे, यानी आपकी होमवर्क करने की कैपेबिलिटी खत्म हो जाएगी, आप होमवर्क अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। कर पाएंगे क्या, करने का मन नहीं होगा, आपका होमवर्क करने का मन ही नहीं करेगा, आपका पढ़ने का मन नहीं करेगा। तो क्लास नोट्स पढ़ के कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि जब तक आप अटेम्प्ट करना नहीं सीखेंगे होमवर्क, आपको एप्लीकेशन नहीं आएगा। दूसरा ये नहीं है कि होमवर्क करने में भैया पांच घंटे लगा रहे हैं, आज 20 क्वेश्चन मिले, आज हमारे पास पांच घंटे, पांच घंटे में 20 क्वेश्चन मस्त आराम से पढ़े होके लगा रहे हैं। होमवर्क करने का एटीट्यूड ये हो कि 20 क्वेश्चन मिले हैं तो उसकी औकात के अकॉर्डिंग अपने आप को टाइम अलॉट करें। जैसे सिंपल एक्सरसाइज का क्वेश्चन है तो 20 क्वेश्चन में मैक्सिमम एक घंटा, वैसे तो आधा घंटा भी बहुत है। अगर थोड़ी ठीक ठाक क्वेश्चन है तो 20 क्वेश्चन में एक घंटा, बहुत अच्छे क्वेश्चन है तो 20 घंटे में दो, 20 क्वेश्चन में दो घंटे, तीन घंटे। लेकिन कुछ टाइम गैप अपने आप को अलॉट करें। ये ना हो कि आप 20 क्वेश्चन करने में लगे हैं पांच घंटे तक, तो वो आपके एग्जाम प्रिपरेशन को खराब करेगा। तो 20 क्वेश्चन को उन्हीं की टाइम लिमिट के अकॉर्डिंग, उनके औकात के अकॉर्डिंग टाइम दें और उस टाइम गैप में क्लास नोट्स एप्लीकेशन यानी कि होमवर्क को अटेम्प्ट करें। हर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट होना चाहिए, सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट होने चाहिए, एक भी क्वेश्चन स्किप ना हो डेली बेसिस पर। रोज का होमवर्क रोज, आज का होमवर्क आज। ये आपका चौथा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको फॉलो करना है। यहां हमने क्लास नोट्स क्लास में पढ़ लिए, यहां हमने क्लास नोट्स घर पे पढ़ लिए, यहां हमने उनका हाईलाइटिंग भी कर लिया, शॉर्ट नोट्स भी बना लिए, लेकिन उनको अप्लाई करना तभी सीखेंगे जब होमवर्क करें। तो होमवर्क करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज। लेकिन लास्ट और इससे भी इंपॉर्टेंट चीज, फिफ्थ पॉइंट और इससे भी इंपॉर्टेंट चीज, अपने आप को पढ़ाई के लिए मोटिवेटेड रखें। अपने आप को पढ़ाई के लिए मोटिवेटेड रखें, मतलब अपने आप को डिस्ट्रैक्ट ना होने दें। अगर आप ये चार रूल्स फॉलो कर रहे हैं तो पांचवा रूल अपने आप फॉलो हो जाएगा, लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अपने आप को डिस्ट्रैक्ट ना होने दें। अगर आप अपने आप को डिस्ट्रैक्ट ना होने दें का मतलब कि भैया बहुत सारी चीजें सराउंडिंग ऐसे हैं जो हमें हमारे राह से भटकाएंगे, पढ़ाई के अलावा बाकी सब चीजें हमें डेविएट करने के लिए है। फिर वो चाहे मैं कहूं फैमिली हो, वो चाहे आपके फ्रेंड्स हो, वो चाहे आपके क्लासरूम में आपका सराउंडिंग एनवायरनमेंट हो। इवन बहुत सारी चीजें आपको हॉस्टल या आपके पीजी या आप जहां आप रह रहे हैं वहां पर आपको मिलेंगी, रास्ते में आपको बहुत सारे डेविएशंस मिलेंगे, बहुत सारी चीजें ऐसे मिलेंगी जो आपको आपके गोल से डिस्ट्रैक्ट करेंगी। आपका सिर्फ एक रूल होना चाहिए, हो, जो अभी आपका रूम है, रूम से क्लास, क्लास से रूम, बस।
आपको डेविएट नहीं होना है अपने पाथ से, आपको पढ़ाई करते रहना है। और अगर आप ये चार रूल पांच रूल फॉलो कर लें तो आपको आपका गोल अचीव करने से कोई नहीं रोक सकता। तो पांचवा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अपने आप को पढ़ाई की तरफ मोटिवेटेड रखें, पढ़ाई की तरफ डेविएटेड रखें कि भैया हमारा जो जो काम आप करने आए हैं, जो मेहनत आप लोग करने आए हैं, उसको सही डायरेक्शन में लगाएं, दूसरे डायरेक्शंस में आप डेविएट ना हो, आप अपने आप को फोकस्ड रखें पढ़ाई की तरफ। तो ये पांच इंपॉर्टेंट रूल्स, पांच इंपॉर्टेंट स्तंभ हैं जिनको आप अगर फॉलो कर लें तो भैया आपको आपका गोल अचीव करने से कोई नहीं रोक सकता। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है फिफ्थ पॉइंट, अपने आप को डेविएट किसी भी तरीके से ना होने दें, किसी भी तरीके से, चाहे वो एक्स वाई जेड, चाहे वो आपका गेमिंग हो, चाहे वो आपका मोबाइल हो, चाहे वो आपकी मूवी हो, चाहे वो आपका दोस्त हो, चाहे वो कुछ भी, उससे डेविएट ना हो। तो ये पांच रूल्स अगर आप फॉलो करते हैं तो I guarantee कि आपको आपके गोल अचीव करने से कोई नहीं रोक सकता। तो I hope इस video में आपने समझा कि किस तरीके से हमें अपनी पढ़ाई का एटीट्यूड रखना है, किस तरीके से हमें पढ़ाई का शेड्यूल रखना है, किस तरीके से हमें अपनी पढ़ाई को करना है भैया, है ना। ये पांच बातें अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आपकी पढ़ाई में बहुत हेल्प मिलेगी आपको, ठीक। तो I hope ये आपके लिए बहुत काम की चीज रही होगी। तो ऐसी और वीडियोस लेकर मैं आऊंगा, तब तक के लिए भैया tata bye bye, let's crack it.